मेरा नाम है जिशान लाखा एंड वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल टाइटल देखे आप लोग आज पता चलिए क्योंगे बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है और मुझे कभी सारे इंस्टेग्राम पर मेसेज आते और सवाल आते कि जिशान हमें कौन सा सप्लीमें यूज़ करना चाहिए फैट लॉट्स के लिए अगर आप मुझे इंस्टेग्राम पर फॉलो नहीं कर रहें तो फॉलो में इंस्टेग्राम बीकॉज मैं वहां पर ज्यादा एक्टिव हूं यूटूब वीडियो नहीं बना पाता हूं मेरी बिजी शेडियूल के वज़े स वह उली 5% रोल प्ले करते हैं आपके मुसल बिल्डिंग में या फैट लॉस में जो हमारा में नूट्रिशन होता है और और आपका यही सब चीज सही नहीं है तो यह सब चीज वेस्ट है काफी सारे मेसेज़िज भी आते हैं इंस्टेग्राम तो और मैं कोशिश करता हूं और लगबग जितने भी सब क्वेस्चेंज होते हैं वह जादातर सप्लीमेंट्स के बारे में होते हैं 16 साल 17 साल या 20 साल के बच्चे जो अभी जॉइन किये उनको ऐसा लगता है कि सिफ सप्लीमेंट लेने से हमारी बॉड़ी बन जाएगी यह सप्लीमेंट का डबा आपकी ब बॉयूम करेंग कैसा इंटेशिटी के साथ और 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 कैसे फूर सच हा रहे हो प्रौपर यांट कर रहे हो नहीं कर रहे हो उसके बात आप लोग यह सब चीज ले सकते हो मुझे किसी तने आच पूचवा कि जशा में कितना चिकन खाएंगे कितने तो हमें कितने protein मिलेंगे, कितने fish खाएंगे, कितने meat खाएंगे, तो हमें क्या nutrients मिलेंगे, सब लोग बस खाली supplements के पीशे पड़े हो, तो ऐसा नहीं होता है, supplements के ओपर इतना rely नहीं करना चीए, definitely they play a role in our muscle building, but foundation अगर हमारी सही नहीं है, तो यह सब चीज कुछ काम नहीं है, so मैं बताता हूँ आप लोगों कि मैं कितना strict लिया करता था अपने transformation के टाइम पर, अगर नए viewers हैं, जो मैंने transformation वाला वीडियो नहीं देखा है, तो मैं लिंक दालूँ आप लिस्रिप्शन में, वो आप लोग देख सेटो, almost 1 million news है, so thank you everyone for supporting me, और मैं यह पतातू कि जब भी मैं अपने meals बनाया करता था, कोई भी मील चाहे हो, breakfast हो, या lunch हो, या snack हो, कोई भी मील हो, post workout मील हो, तो अगर मैं उसके दर एक tomato भी आइड कर रहा हो, या onion भी आइड कर रहा हो, तो वो भी मैं उसे count किया करता, मलब इतना strict था, और इतना strict रहना पड़ता है आपको, definitely, if you are doing it naturally, my fitness pal app, वो मैं यूज़ किया करता था, आप लोग डाउनलोड कर सेकते हो, एंड्रोइड पर भी और एपल पर भी है, तो वो भी डाउट मैंने clear करते है काफी दोगों के, वो भी मुझे पूछा करते हैं कि भाई, आप कौन सा एप यूज़ करते हो, तो वो एप यूज़ करें, आप लोग बहुत ही अच्छा एप है, उसमें आप लोग foods ला लिए, आपको पता चलेगा, आपके calories फाइंड आउट करने के बाद, कि हाँ मैंने एकनी calories फाइंड आउट की, ये सब चीज छूड़ी चीज बहुत अच्छी रहती, हमारे muscle building goal के लिए, fat loss goal के लिए, definitely ये सब हमारा foundation है, ये सब हमारा foundation बिल्कुल भी नहीं है, so ये सब चीज आप लगो clear करनी है, उसके बाद आपको लग रहा है कि हाँ, आप मुझे इंट्रीउस करना है, मेरी बोडी को इतना इंटेक नहीं मिल रहा है, जो मुझे चाहिए foods से, ये सब चीज इंट्रीश कर सकते हैं, जो आपके घर में जो दूद है, जो कोटेज चीज है, मिल्क प्रोड़क्स है, जितना आप रोटीन वो नैशल फूड से लोगे, और जितना बेनेफिट वो वो नैशल फूड आपको देखा, वो एक प्रोटीन पाउडर कभी नहीं देखा, और मैं एक और खास करके इक चीज आप लोगों को बताना चाहता हूँ, जो बिगनर्स है जो ये देख रहे हैं, आप लोगो ऐसा लगता है, कि आप लोग जिम में जा रहे हो, पहला, पाइंड आप कीजिए कि आपकी बोडी को ज़रुरत है, कि आपकी मसल इतनी मैचिऊर हुई है, कि आपको प्रोटीन पाउडर लेना है, मैंने ही कह रहा हूँ कि प्रोटीन पाउडर नहीं लेना है, बड़ उस तब ये स्टेज आता है, प्रोटीन पाउडर नहीं की जाएगी पूरी, तब जाके आपको प्रोटीन पाउडर इंटेक करना है, यह नहीं कि बस शिकन खाई नहीं रहे, दिन में तीन सुप शार्स को प्रोटीन ले रहे, बस देखिए कि मार्केट में इसकी एक हिस्ट्री एक ट्रस्ट लेवल हो, उसके बाद आप लोग उसे कंजून कीजिए, बस जन्यून होना चाहिए, सस्य की चक्र में मज जाएगी है, शायद हो सकता है, वो डूबलिकेट भी हो, बस आप जन्यून ले, उसका बिल ले, हर चीज़ चेक कीजिए, उसके बाद आप उसे कंजून कीजिए, और चाहिए वो इंडियरों हो या अमेरिकों हो फरक नहीं पड़ता है, बस चेक कीजिए कि वो सही हो, कर रहा है, और में यहाँ पर सिर्फ वन हाँ अन-फूappительно कि वरा यहाँ कन्जून कर रहा हूं, भी कारद हर चेक करें जस् ли थि हखक मेंजरों हिसाओट बूपनीज मेलमें मरे औट मिल मेरा बीडियो भी में लिण्क डालनete, प्राइब दिस्क्रिप्शन में तो वो भी आप लोग चेक कर सकते हो और मेरे इस्टेंग्राम में पहले हो इस युवज रहा भाई यह जो टो पर में डेस नेजन कर लेका ह। और उसके साथ में में एक स्कूप प्रोटीन पाउन देरा हूँ नेक्स सप्लिमेंट मिच आम उजिंग इस बीसी डबल है मैं यहां पर एक्सेंट का बीसी डबल है यूज कर रहा हूँ अगें यूज एनी अफ देम एनी ब्रैंड जसी तो दैट इस जनीव वन एंड इस इस हमें क्यों काम आता है अगर हम मैं यहां पर बीगनर्स को जरा भी रिकमेंड नहीं करूंगा इसे यूज करने के लिए पहले आप लोग उतना इंटेंसिटी के साथ वरक आउट कीजिए उसके बाद सब आप वैसे इसमें यह सब सप्लिमेंट में तालिए तो ब्रैंट चेन हमें एक एनर्जी अच्छी एनर्जी प्रोवाइड करता है और जो हमारे न्यूटरिंस रहते हैं वह हमें मसल में पहुचाने के लिए मदद करता है तो नेक्स सब्लिमेंट विच आम उजिए इस ग्लुटर माइड और मैं इसे वन स्पूप करता हूं डेली नहीं करता हूं मैं शायद हटे में एक या दो बार जब में कोई बड़ा बॉड़ी पार्ट वर्क आउट कर लेता हूं बैक या लैक्स तभी में से इसे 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 लॉस कर रहा था तब मैं इसे डेली कंज्यूम करता था फिलाल के लिए जब मुझे इसा लगता है कि मैं इसे कंज्यूम करूँ तो मैं एक स्पूप आड कर लेता हूं अपने पोस्ट वकाउट के साथ तो यह बहुत ही अच्छा सप्लिमेंट है यह हमें रिकवरी के लिए हेल्प करता है और मसल सोरनेश भी इससे जल्दी रिकवर हो जाती है तो यह सब मेरे सप्लिमेंट से जो मैं यूज कर रहा हूं फिलाल के लिए आप आप लोग कहेंगे के जिशान ने तो सप्लिमेंट और भी यूज किये थे अपने पैट लॉस के लिए तो हमें क्यों माना जर्दी थी तब मेरे कैली इसको मैं और कम नहीं कर सकता था मेरे वकाउन को फिर मैंने बढ़ाया थोरा जा फिर मैंने सप्लिमेंट किया वह सब एक अलग चीज है उसका भी एक लेवल होता है आप लोग एड कर सकते हो वह वाला वीडियो भी आप लोग देख सकते हो मेरे सप्लिमेंट के बारे में मैं जरूर डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा और प्लीज बिगनर्स आप लोग फोकस कीजिए आपकी क्यारी को फाइंड करने के लिए अगर आपको मसल बिल्दिंग करना है तो यू शुट गो फॉर ऐस कैलरी सब्लस और आपको जरूरी बिल्दिंग करने की आपको आपके वॉल्यूम ट्रेणिंग की पता होंगे चीए आपको कितना वॉल्यूम करना हैं दीरे दीरे गैज्वलियूम बढ़ाना है कितनी इंटेंचिटी डालना है पहला कोशिश कीज़े एक फॉर्म टैक्निक बराबर दमाइन म्सल करने की उसक मुझसे कुछ चीज़े उठा सकते हो और पॉलो कर सकते हो और रिसेंटली आए वालसो डन विट मैं स्ट्रेंद हाइपोट्रोफी क्लासिज और अगले हथे मेरे एक्जाम से मैं सर्टिफाइड बन जाओंगा मैं कोई कोच और ओनलाइन ट्रिंग नहीं शुरू कर रहा हूं मैं वस्त अपनी नॉलिज्ट के लिए में हमें किया है अगर मुझसे कोई सवाल करे तो मैं उसको हेल्प कर सको है तो जड़्सीट फोर टूड़ें